हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA और मैं लोटन लेके आया हूँ एक नया वीडियो जो एल जी टीवी देख सकते हैं हमारे पास आया है, जो 14 इंच का टीवी है। इस टीवी के बारे में बताऊंगा, प्रॉब्लम बताऊंगा, तब तक मेरा वीडियो, अ, लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। दोस्तों इस टीवी का प्रॉब्लम है, मैं जब टीवी को पावर, पावर इन करता हूँ, पावर देता हूँ, पावर देने के बाद दोस्तों हमारे टीवी पे पावर इंडिकेटर भी जल जाता है। जलने के बाद स्टैंड बाई से रिलीज भी हो जाता है। रिलीज होने के बाद कैसे पिक्चर आता है दे-, वो देख लीजिए। दोस्तों जब मैं स्टैंड बाई से रिलीज करता हूँ, रिलीज करने के बाद देखिए कैसे पिक्चर आता है। हमारा जो पिक्चर है वो डिम होके पिक्चर आ रहा है और जो हमारा पिक्चर का, अ, जो हमारा पिक्चर आ रहा है वो पिक्चर हमारा तीनों कलर जो होता है रेड ग्रीन ब्लू पे, वो तीनों कलर हमारा नहीं है। एक तो दोस्तों देखिए हमारा ये जो हमारा लिखा आ रहा है, ये लेखा पे हमारा ग्रीन, अ, ग्रीन नहीं है, वो हमारा रेड पे है और ब्लू पे है। और मतलब हमारा ये स्क्रीन पे हमारा green colour missing है। जो हमारा, जो हमारा पिक्चर देख सकते हैं कैसे आ रहा है, जो green colour नहीं है, जो ये वाला हमारा व्हाइट लिखा आना चाहिए था, ये वाला भी हमारा क्लियर नहीं है। जो पिंक कलर का हमारा पिक्चर आ रहा है देख सकते हैं, ये पिंक कलर का पिक्चर प्रॉब्लम कहाँ से होता है वो भी बताऊंगा, तब तक मेरा वीडियो देखते रहिए। उसके लिए दोस्तों हमारा वही बेसबोर्ड का ही प्रॉब्लम है जो हमारा सिस्टम पे काम किया था, ये बेसबोर्ड पे हम लोग काम किया था, वो हमारा बेस चेंज कर देने से हमारा जो क्लियरनेस नहीं था पिक्चर पे, वो वाला क्लियर आ चुका है। जो हमारा व्हाइट स्क्रीन था वो क्लियर आ चुका है, लेकिन हमारा प्रॉब्लम रह गया है पिंक कलर का। वो पिंक कलर कहाँ से आता है वो देखने से हमारा, हमारा जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके लिए देखिए मेरा बेसबोर्ड पे तीन कलर होता है, एक रेड होता है, एक ग्रीन होता है, एक ब्लू होता है। और तीनों का पॉइंट आता है हमारा मेन आईसी से, और मेन आईसी से आने के बाद हमारा एक कुछ ट्रांजिस्टर भाया करके, ये ट्रांजिस्टर भाया करके, रेजिस्टेंट भाया करके आईके के सप्लाई से हमारा क्लियर करता है कलर को, और कलर को फिल्टरिंग करने के बाद हमारा देता है बेसबोर्ड पे। बेसबोर्ड हमारा कनेक्ट करता है हमारा निक पे, जो पिक्चर ट्यूब का निक होता है उस पे हमारा आप जो पिंक कलर का जो प्रॉब्लम आया है वो पिंक कलर का प्रॉब्लम हमारा जो जी के होता है, ये वाला जो जी के है वो जी के पे हमारा आउट हो चुका है।
क्योंकि दोस्तों ये वाला जी के पे, जी के, बी के और हमारा आर के का तीनों पॉइंट पे सेम वोल्टेज होना चाहिए। हमारा देखिए इस वाला पॉइंट पे हम लोग वोल्टेज देख रहा है 175, जो हमारा जी पे वोल्टेज दिखा रहा है 175। उसके बाद देखेंगे हमारा बी पे कितना वोल्टेज है, जो आर पे कितना वोल्टेज है। आर के मतलब हमारा रेड पे। देखिए हमारा 152, 75 के जगह पे 52 आ रहा है। उसके बाद देखेंगे हमारा बी के मतलब हमारा ब्लू पे, ब्लू पे देखने पे पता चलेगा हमारा वन फोर्टी सेवन, मतलब हमारा one forty seven, one fifty two वो हमारा नॉर्मल वोल्टेज है। और हमारा जो आर पे वोल्टेज, जी के, जी पे वोल्टेज आ रहा है ग्रीन पे, वो हमारा ज़्यादा वोल्टेज हो गया है। देखिए 175, ये 175 कब होता है दोस्तों? हमारा ट्रांजिस्टर तो शॉर्ट नहीं है, ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो, होता तो हमारा वोल्टेज बैठ जाता था, लेकिन हमारा ट्रांजिस्टर या हमारा कुछ रेजिस्टेंस शॉर्ट नहीं है, वो हमारा प्रॉब्लम रहेगा तो हमारा ये वाला जो वोल्टेज ज़्यादा हो गया है वो कम हो जाता था। लेकिन आप हमारा ज़्यादा वोल्टेज आने के कारण क्या है, ये वाला जी जो आर के और रेड पे और हमारा ब्लू पे जो आईसी से फ्लिप आता है, जो हमारा सेक्शन पे हमारा आरजीबी पे जो हमारा वोल्टेज आता है, वो वोल्टेज हमारा आर और बी पे हमारा काम कर रहा है, वो हमारा ट्रांजिस्टर रेगुलेटिंग कर रहा है, लेकिन हमारा जो जी होता है वो जी पे हमारा रेगुलेटिंग नहीं हो रहा है, इसीलिए वोल्टेज ज़्यादा हो गया है, इसीलिए हमारा ग्रीन कलर भी नहीं है, और हमारा ग्रीन कलर नहीं होने के कारण हमारा पिक्चर पिंक हो गया है। इसीलिए क्या करेंगे, हमारा जी पे जो जो पॉइंट है, जो हमारा ग्रीन पे जो जो पॉइंट है, जो ट्रांजिस्टर है, रेजिस्टेंस है, उसको चेक करना पड़ेगा, जो हमारा इनपुट से हमारा आउटपुट तक, जो इनपुट होता है हमारा मेन आईसी से आता है और आउटपुट होता है हमारा निक पे, उस कनेक्शन को चेक करने से हमारा पता चल जाएगा हमारा क्या प्रॉब्लम था। और दोस्तों एक सॉल्यूशन जो होता है हमारा 80% प्रॉब्लम कहाँ पे होता है, जो इस वाला प्रॉब्लम होता है, जो मैं टीवी को जो जब बेसबोर्ड को टक्कर देता हूँ तो हमारा सिस्टम पे कलर हो जाता है कभी-कभी। वो कहाँ पे प्रॉब्लम होता है, जब हमारा सिस्टम पे डाई सोल्डरिंग हो जाता है। ये डाई सोल्डरिंग एक बड़ा सा प्रॉब्लम है, इसीलिए दोस्तों बार-बार कहता हूँ, ये डाई सोल्डरिंग का प्रॉब्लम जो होता है, अच्छी तरह से पीसीबी को सोल्डरिंग, एक एक पॉइंट को सोल्डरिंग कर लेना है, और सोल्डरिंग करने के बाद हमारा सिस्टम क्लियर हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, जी, जी जो ग्रीन का जो पॉइंट है वो पॉइंट को देख के अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेता हूँ, तो हमारा पिक्चर क्लियर होना चाहिए। ठीक है, देख लेता हूँ।
दोस्तों मैंने जब ग्रीन को चेक किया, ग्रीन ग्रीन का जो सप्लाई दिया गया है, जिनका जो सर्किट है, वो ग्रीन का जो पॉइंट था, ये वाला हमारा दो ट्रांजिस्टर से हमारा कंट्रोल होता है, जी के आई के कंट्रोल होता है, और हमारा ये बड़ा सा जो ट्रांजिस्टर है, ये ट्रांजिस्टर से हमारा कंट्रोल होता है कलर, जो हमारा कलर को फिल्टरिंग करता है। दोस्तों जब मैं चेक किया तो देखिए हमारा जो आई के का जो पॉइंट दिया गया है इस पर, और आने के बाद इस वाला जो दो रेजिस्टेंस भाया करके हमारा दोनों पिन पे ग्राउंड से रिलेटेड एक डायोड दिया गया है, ये ग्राउंड से रिलेटेड एक डायोड दिया गया है। ये डायोड को मैंने जब चेक किया तो शो नहीं कर रहा था, और ये वाला डायोड हमारा शो कर रहा था। ये हमारा इस वाला पॉइंट के लिए जो हमारा कनेक्शन दिया गया है आर का जो रेड वाला पॉइंट है, ये रेड वाला पॉइंट पे हमारा डायोड हमारा शो कर रहा है, लेकिन हमारा जी वाला पॉइंट पे हमारा डायोड शो नहीं कर रहा है। जब मैं इसको ओपन करके देखा तो मुझे पता चला ये डायोड तो काट चुका है। ये जो हमारा डायोड है, ये हमारा नीचे वाला जो डायोड है, ये डायोड हमारा आर के लिए दिया गया रेड वाला, और हमारा ये वाला ग्रीन वाला। जब मैंने इसको ओपन किया तो देखिए ये वाला डायोड हमारा काट चुका है, जो बास्ट हो चुका है। और इसको ये डायोड जब तक हमारा सही तरीके से ग्राउंड का साथ कनेक्ट नहीं होगा तब तक हमारा वोल्टेज ये वाला फिल्टरिंग नहीं करेगा, तो हमारा कलर से भी सही नहीं होगा। इसीलिए क्या करेंगे, ये वाला डायोड को चेंज करते हैं। ये वाला डायोड को चेंज करके नया वाला डायोड लगाएंगे। लगाने के बाद हम लोग पिक्चर चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, मैं इसको ओपन करके नया वाला डायोड लगा लेता हूँ। दोस्तों मैंने ये वाला जो हमारा डायोड था, ये डायोड को मैंने ओपन कर चुका हूँ, और ओपन करने के बाद कुछ वोल्टेज चेक करता हूँ तो वोल्ट पता चल जाएगा हमारा डायोड का ही प्रॉब्लम था, इसीलिए नहीं हो रहा था। देखिए दोस्तों, मेरा जो इस वाला डायोड का जो पॉइंट था, इस पॉइंट पे मैं जब चेक कर रहा तो चेक कर रहा तो हमारा दिखा रहा है 3.54 वोल्ट। और जो नीचे वाला जो डायोड है, ये नीचे वाला डायोड पे हम लोग चेक करेंगे। चेक करने से मुझे दिख रहा है 0.8 वोल्ट। मतलब दोस्तों हमारा जो ऊपर साइड का जो वोल्टेज ज़्यादा हो रहा है और हमारा बी जी के पे जो हमारा वोल्टेज ज़्यादा है, उसका कारण हमारा जो ये वाला डायोड था, जो हमारा जेनर डायोड था, ये जेनर डायोड हमारा ख़राब हो चुका था। इसीलिए हमारा green colour picture नहीं था, green का कलर नहीं था, और कलर नहीं होने के कारण हमारा पिंक कलर का आ रहा था। इसके लिए क्या करेंगे, एक डायोड लेंगे जो हमारा 5.1 वोल्ट का डायोड लेंगे, जेनर डायोड, और जेनर डायोड लेके इसको कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट करने के बाद इस पर वोल्टेज चेक करेंगे, और वोल्टेज चेक करने के बाद हमारा पिक्चर भी देखेंगे हमारा कैसे पिक्चर आ रहा है, तो अच्छी तरह से पता चल जाएगा हमारा क्या प्रॉब्लम था। ठीक है दोस्तों, मैं क्या करता हूँ, इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ।
दोस्तों मैंने एक डायोड लिया, जेनर डायोड लिया। जेनर डायोड लेके इसको कनेक्ट कर चुका हूँ और कनेक्ट कर देने के बाद मैं टीवी को पिक्चर पावर देता हूँ। पावर देने के बाद इस पर क्या वोल्टेज आता है वो देख लेते हैं। देख लेंगे तो हमारा पता चल जाएगा। एक तो दोस्तों हमारा जो इस वाला पॉइंट पे हमारा ज़्यादा वोल्टेज हो गया था, वो वाला पॉइंट पे देखिए हमारा थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट आ रहा है। इस वाला पॉइंट पे point six volt, point seven volt आ रहा है। और जो नीचे वाला पॉइंट था वो नीचे वाला पॉइंट पे भी चेक करेंगे तो पता चल जाएगा। देखिए पॉइंट सिक्स वोल्ट, मतलब हमारा दोनों जो दोनों का डायोड का जो ग्राउंड से कनेक्टेड था वो कनेक्ट पे जो हमारा पॉइंट सिक्स वोल्ट आने के बाद हमारा हमारा पिक्चर सही होना चाहिए। और इस पे जो हमारा जीके का वोल्टेज ज़्यादा हो गया था वो वोल्टेज भी चेक करेंगे। ये वाला जीके पे वोल्टेज हमारा कितना आ रहा था, वन सेवेंटी फाइव तक आ रहा था। उस पर देखिए वन एटी, वन एटीन आ रहा है, मतलब वन ट्वेंटी वोल्ट। और आर पे चेक करेंगे, ये आर पे चेक करने के बाद देखिए वन फोर्टीन वोल्ट और बी पे चेक करेंगे तो बी पे भी वन सिक्स वोल्ट। और हमारा टीवी पे जो पिक्चर आना चाहिए वो वाइट पे आ गया है। देखिए हमारा जो पिंक कलर का जो प्रॉब्लम था वो पिंक कलर का प्रॉब्लम हट गया है और हमारा पिक्चर भी आगे से क्लियर हो चुका है। ठीक है दोस्तों, मैं इस डायोड को क्या करेंगे, अच्छी तरह से जैसे सोल्डरिंग था उसको सोल्डरिंग कर लेते हैं और हमारा आगे से अब आगे पे जो हमारा स्क्रीन है वो स्क्रीन को आप लोगों को दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को घुमा लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को आगे से घुमा चुका हूँ और घुमाने के बाद मैं टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद हमारा टीवी स्टैंड बाई से रिलीज भी हो चुका है और हमारा टीवी का जो पिंक कलर का प्रॉब्लम था वो देखिए कैसे सॉल्व होता है। टीवी को ऑन होते टाइम लगता है दोस्तों, एलजी सैमसंग ये टीवी थोड़ा देर के बाद हमारा स्टार्टिंग होता है। और दोस्तों देखिए हमारा जो ये वाला जो लिखा आ रहा था वो हमारा पिंक कलर पे आ रहा था, वो कलर भी सॉल्व हो चुका है। हमारा स्क्रीन भी, भी स्क्रीन पे जो हमारा पिंक कलर का पिक्चर था वो पिक्चर भी क्लियर हो चुका है। मैं चैनल को चेंज करके देखता हूँ, देखिए। और मैं जब ये भी मेनू दबाता था और हमारा स्क्रीन पे आ जाता था हमारा ये जो हमारा स्नो आ रहा है, ये स्नो आ गया था हमारा पिंक कलर का, अब हमारा व्हाइट पे आ रहा है। और हमारा मेनू पे जो लोगो था वो लोगो पे हमारा पिंक कलर का ये जो व्हाइट वाला स्क्रीन है, व्हाइट वाला लिखा आ रहा है, ये पिंक हो गया था ये। और हमारा पिक्चर अब हमारा पूरी तरह से क्लियर हो चुका है, देख सकते हैं। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था पिंक कलर का प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मेरा वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।